गुड मॉर्निंग दोस्तों, physics class twelfth model paper जो इंटरनेट वाला है वो सेट एक जो है अभी हम objective करवा देते हैं, सभी जो है मिला लें और दिमाग में रखें। ऐसे model paper लेकर पढ़ने में तो आलस लगता है, तो आप कभी भी वीडियो देख करके उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं भौतिक शास्त्र यानी physics का पहला सेट model paper जो है, जो कि सरकारी आपको है, ये है आपको शुरुआत है। देखिए दुगुना क्वेश्चन पूछा जाएगा, टेंशन लेने का आवश्यकता नहीं है। पहला क्वेश्चन है कि पहला क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश होता है। बच्चों इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश होता है 1.8 गुना दस का पावर ग्यारह कूलाम प्रति केजी। ठीक है, इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश ये होता है। विद्युत क्षेत्र में किसी द्विध्रुव को घुमाने में क्या क्या कार्य होता है, डब्ल्यू बड़ा M E into one minus cos theta. किसी माध्यम का आपेक्षिक परावैद्युतांक एप्सिलॉन आर होता है एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नोट। संधारित्र के समांतर क्रम संयोजन में जो राशि प्रत्येक संधारित्र के लिए समान रहता है वो होता है विभवांतर। ठीक है, और श्रेणी क्रम के लिए जो होता है वो आवेश समान होता है। ठीक है, एक तार का प्रतिरोध आर है, इसे खींचकर व्यास आधा कर दिया जाए तो तार का प्रतिरोध क्या होगा। देखिए तार का प्रतिरोध आर है और इसे खींच करके व्यास आधा कर देते हैं तो तार का प्रतिरोध क्या हो जाएगा। तो आप लोग को एक फॉर्मूला याद होगा, आर बराबर रो एल बटे ए। आर बराबर फॉर्मूला आता है रो एल बटे ए। रो हुआ प्रतिरोधकता, एल हुआ तार की लंबाई और ए हुआ अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। इसको अगर हम सॉल्व करें तो रो एल और ए के जगह हम पाई आर स्क्वायर दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि अगर आपको यहाँ पर क्वेश्चन में कहता है व्यास आधा कर दें, तो व्यास आधा कर देंगे तो त्रिज्या जो होगा वो कितना हो जाएगा। देखिए व्यास अगर आधा कर देंगे तो त्रिज्या जो होगा वो चौथाई हो जाएगा। ठीक है, इसको अगर हम व्यास में कन्वर्ट करना चाहें तो वो लिख सकते हैं रो एल पाई आर के जगह हम लिख सकते हैं डी बाई टू का होल स्क्वायर। व्यास आर, व्यास का आधा होता है ना त्रिज्या, तो इसको सॉल्व करने पर आपको आएगा आर बराबर रो, और ये जो है चार ऊपर चल जाएगा, चार एल बटे पाई डी स्क्वायर। ये तब का है जब आपका व्यास डी है, जब आपका व्यास डी है तब प्रतिरोध इस प्रकार से होगा। और जब व्यास को हम आधा कर देंगे, जब व्यास को क्या कर देंगे, आधा कर देंगे, यानी पहले व्यास अगर डी था तो आपका प्रतिरोध आर बराबर रो चार एल बटे पाई डी स्क्वायर हुआ। और जब व्यास को डी बाई टू कर देंगे तब जाके प्रतिरोध क्या हो जाएगा। तो देखिए हम लोग फॉर्मूला जान रहे हैं आर बराबर रो एल बाई ए, और आर के जगह हम डी बाई टू दिए थे क्योंकि त्रिज्या जो होता है वो व्यास का आधा होता है। और क्वेश्चन में कह रहा है कि जब आपका व्यास आधा हो जाएगा, तो व्यास आधा हो जाएगा तो तब क्या हो जाएगा प्रतिरोध, तो आर रो एल पाई, तो डी बाई टू तो पहले से था, अब इसका आधा कर देंगे तो क्या होगा D by four, D by four का स्क्वायर, यानी ऊपर चल जाएगा सोलह, सोलह रो एल बटे पाई डी स्क्वायर। तो पहले का जो प्रतिरोध है वो है रो गुना चार एल बटे पाई डी स्क्वायर, और अब हो गया सोलह रो एल बटे पाई डी स्क्वायर। तो ये कितना गुना इससे है, चार गुना है। क्या कितना गुना है, इसमें चार, इसमें चार से गुना करेंगे तब ना इसके बराबर होगा। तो नया प्रतिरोध जो है वो पुराने प्रतिरोध का चार गुना हो गया, ठीक है, यानी चार आर हो गया, ठीक है। इसका जो है सही जवाब होगा फोर आर. वायु में रखे गोलीय चालक की धारिता जो होती है वो समानुपाती होता है त्रिज्या के। यदि समरूप विद्युत क्षेत्र एक्स अक्ष की दिशा में है तो समविभवी तल होगा वाई जेड दिशा में। कि, किस इधर होगा, वाई जेड दिशा में। एक्स अक्ष की दिशा में है तो समविभवी तल हो जाएगा वाई जेड, वाई अक्ष रहता तो हो जाता एक्स जेड, और जेड अक्ष रहता तो होता एक्स वाई। विद्युतशीलता का मात्रक होता है coulomb square newton power minus one metre power minus two. Metre bridge का तार बना होता है मैग्नीन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चुंबकीय प्रेरण वेक्टर बी तथा चुंबकन की तीव्रता वेक्टर एम के बीच संबंध है। तो वेक्टर बी बराबर mu naught into H plus M होता है। दो समांतर दर्पण के बीच रखी गई वस्तु की प्रतिबिंब की संख्या क्या हो जाएगा, तो दो समांतर दर्पण अगर है और उसके बीच अगर कोई वस्तु रखेंगे तो प्रतिबिंब संख्या, प्रतिबिंब की संख्या कितना हो जाएगा, तो इसका सही जवाब होगा अनंत। किसी गोलीय दर्पण का पार्श्व आवर्धन स्मॉल एम है तो अनुदैर्ध्य आवर्धन क्या होगा, इसका सही जवाब होगा एम स्क्वायर, ठीक है। अगर किसी प्रकाश का किसी दो माध्यम में तरंगदैर्ध्य लेमडा वन और लेमडा टू हो तो स्नेल का नियम होगा साइन आई बटा साइन आर बराबर लेमडा वन बटे लेमडा टू, ठीक है। किस कारण से वायु का बुलबुला पानी में चमकता है, तो प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन, यानी इसका सही जवाब सी होगा। दो उत्तल लेंस परस्पर संपर्क में रखा गया है, समतुल्य लेंस की फोकस दूरी होगा, नहीं सॉरी समतुल्य लेंस होगा उत्तल लेंस, दो उत्तल लेंस है तो समतुल्य लेंस क्या होगा, उत्तल लेंस। जब कोई श्वेत प्रकाश किरण किसी प्रिज्म से गुजरती है तो किस रंग के लिए विचलन कोण सबसे अधिक होता है, तो बैगनी का, क्योंकि सबसे अधिक विचलन बैगनी में होता है, इसलिए विचलन कोण सबसे अधिक बैगनी का होगा और सबसे कम होता है लाल का। आर त्रिज्या वाले गोलीय संधारित्र की धारिता क्या होगा, तो ये जो है हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन गलत है, ठीक है। हाँ, आर त्रिज्या वाले गोलीय चालक की धारिता हो सकता है, आर त्रिज्या वाले गोलीय संधारिता, ये ऑप्शन गलत है, इसमें ऑप्शन है क्वेश्चन है गलत है। चलिए अठारह नंबर देखिए, आइए, विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय और निरक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का अनुपात क्या होगा, तो अक्षीय स्थिति और निरक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का अनुपात होता है दो अनुपात एक।
आवेश के पुनर्वितरण में ऊर्जा का ह्रास होता है। समान प्रतिरोध एन प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में और फिर समांतर क्रम में अगर हम जोड़ेंगे तो तुल्य प्रतिरोध का अनुपात होगा एन स्क्वायर अनुपात एक, क्योंकि श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो हो जाएगा एन आर और समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो आर बटे एन, और दोनों का रेशियो करेंगे तो एन स्क्वायर अनुपात एक हो जाएगा। जब एक विद्युत द्विध्रुव बंद सतह से घिरा हुआ है तो बंद सतह पर विद्युत फ्लक्स का मान क्या होगा? तो जीरो हो जाएगा, क्योंकि विद्युत द्विध्रुव कुल आवेश क्या होता है? शून्य। ठीक है, टेंजेंट गैल्वेनोमीटर अधिकतम सुग्राही तब होता है जब विक्षेपण कोण होता है पाई बाय फोर। चौक कुंडली का शक्ति गुणांक होता है जीरो। समान वेग से चल, चलता आवेश उत्पन्न करता है विद्युत चुंबकीय क्षेत्र। एक कार्बन प्रतिरोध के अंतिम छोर पर बना बैंड सुनहला है, इसका सहिष्णुता होगा यानी त्रुटि क्या होगा? तो पाँच परसेंट होगा। गोल्डन के लिए पाँच परसेंट होता है, सिल्वर के लिए दस परसेंट होता है और नो एनी कलर के लिए बीस परसेंट होता है। फेराडे नियतांक मात्रा होता है कूलाम मोल के पावर माइनस वन। शक्ति रहित धारा का परिपथ होता है शुद्ध धारितीय। शक्ति रहित धारा का परिपथ क्या होता है? शुद्ध धारितीय। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 28 आते हैं। विद्युत चुंबकीय तरंग में विद्युत तरंग एवं चुंबकीय तरंग के बीच कलांतर होता है जीरो डिग्री। यदि समान फोकस दूरी एफ के दो लेंस संपर्क में रखेंगे तो समतुल्य लेंस हो जाएगा एफ बाय टू। एक उत्तल लेंस का ऊपरी आधा भाग काला कर देंगे तो उसका सामने रखे वस्तु प्रतिबिंब घट जाएगा, यानी उसका तीव्रता क्या जाएगा? घट जाता है। समान मानव आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि न्यूनतम दूरी 25 सीएम होती है। उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन जो होता है <clears throat> क्या कहता है? उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा निर्भर करता है प्रकाश के तीव्रता पर। अल्फा कण होता है हीलियम नाभिक जैसा। ट्रांजिस्टर में पीएन जंक्शन की संख्या दो होती है। ठीक है, ट्रांजिस्टर के धारा गुणांक अल्फा और बीटा के संबंध है अल्फा बराबर बीटा बटे बीटा प्लस वन। तप्त धारा एमीटर में धारा समानुपाती विक्षेप होता है। धारा समानुपाती क्या होता है? विक्षेप होता है। एल आर परिपथ का शक्ति गुणांक होता है आर बटे root under R square plus omega square L square. देखते जाना है, दिमाग में बैठ जाएगा। किसकी महत्तम वेदन क्षमता होती है? गामा किरण का। गामा किरण का महत्तम वेदन क्षमता होती है। द्रव्यमान संख्या ए तथा नाभिक के त्रिज्या आर के बीच संबंध है, तो आर समानुपाती ए का power one by three, R समानुपाती ए के पावर वन बाय थ्री। सूर्य के ऊर्जा का कारण है नाभिकीय संलयन।
एक किलोग्राम मात्रा के तुल्य ऊर्जा अगर ऊर्जा लगभग कितना होगा, दस बार सत्रह जूल के बराबर, क्योंकि ई बराबर एम सी स्क्वायर पर इसको तोड़ दीजिएगा, ई बराबर एम सी स्क्वायर पर अगर तोड़िएगा तो ये करीब करीब इसके बराबर होगा दस का सत्रह। पश्च अभिनीत डायोड जो होता है वो होता है जेनर डायोड। क्या होता है? जेनर डायोड। नैंड गेट के लिए बुलियन व्यंजक होगा वह बर ए बी बार, वाई बराबर A B bar. Next question देखते हैं। मानव नेत्र का विभेदन क्षमता होता है साठ सेकेंड का। नाभिकीय अभिक्रिया में संरक्षित राशि जो होता है इनमें से सभी होता है, आवेश, कोणीय संवेग, रेखीय संवेग सब संरक्षित राशि होता है। निम्नलिखित में किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो हीरा का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है टू पॉइंट फोर टू होता है, जबकि कांच का अपवर्तनांक वन पॉइंट फाइव होता है। ठीक है, दो प्रकाश स्रोत संबद्ध होता है जब उनके बीच का कलांतर नियत रहता है। कला संबद्ध तब होता है जब उनके बीच का कलांतर क्या होता है, नियत होता है। गर्म करने पर अर्धचालक प्रतिरोध क्या होता है, घटता है। क्या होता है, घटता है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण में प्रेरित आवेश स्वतंत्र होता है किससे, समय से स्वतंत्र होता है, समय पर निर्भर नहीं करता है। फेराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम किसके संरक्षण नियम का पालन करता है, तो ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन करता है। ठीक है, प्रोटॉन का विराम द्रव्यमान 1.6 गुना दस के पावर माइनस सत्ताईस के जी होता है। चार डायोप्टर क्षमता के लेंस की फोकस दूरी जो होता है zero point two five metre होता है या पच्चीस सी एम होता है। एक सौ बटे वन बाय पी करके तोड़ सकते हैं, वन बाय पी करके तोड़िएगा ना वन बाय चार तो भागा दीजिएगा तो आपको मीटर में आएगा, अगर एक सौ बटे चार करके तोड़िएगा तो सेंटीमीटर में आएगा। ठीक है, समान समायोजन में एक सरल सूक्ष्मदर्शी का आवर्धन क्षमता होता है one plus D by F. अवरोध के किनारे प्रकाश का मुड़ना कहलाता है प्रकाश का विवर्तन। हीरा का क्रांतिक कोण जो होता है वो आपको कितना होता है, चौबीस पॉइंट चार एक डिग्री। कांच के समांतर सतह की पट्टियों की फोकस दूरी होती है अनंत। पतले प्रिज्म द्वारा न्यूनतम विचलन कोण होता है mu minus one into A. ठीक है, रचनात्मक व्यतिकरण के लिए कलांतर होता है phi equal to two N pi. ठीक है, प्रकाश के एक फोटोन की ऊर्जा का परास होता है, ये आपको है टू पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट से चार पॉइंट एट इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बीच होता है। निम्नलिखित में कौन सी घटना प्रकाश के कण प्रकृति को प्रदर्शित करता है? तो प्रकाश विद्युत प्रभाव। प्रकाश विद्युत प्रभाव में होता क्या है, धातु सतह पर जब प्रकाश पड़ती है तो उससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगता है। निम्न में कौन सा कण विद्युत विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र में एक साथ एक ही समय रहने पर अचल वेग से चलता है? वो होगा फोटोन, क्योंकि फोटोन पर ना आवेश होता है और इसका विराम द्रव्यमान शून्य होता है। नाभिक का खोज किसने किया था? तो रदरफोर्ड ने किया था। किसने किया था? रदरफोर्ड। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन के लिए कौन सी राशि समान होती है? तो न्यूट्रॉन इसमें नहीं होगा बाबू। इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के लिए कौन सी राशि समान होती है? तो इसका जो है सही जवाब होगा आवेश।
आवेश समान होता है, प्रकृति अपोजिट होता है। एक प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण 50 साइन एक सौ पाई टी है तो विद्युत धारा का आवृत्ति क्या होगा? 50 हर्ज होता है। कैसे होता है? तो एक सौ पाई टी जो देख रहे हैं यहाँ पर, इसमें टू पाई टी से आप डिवाइड कर दीजिए, टू पाई टी से, तो जो रिजल्ट आएगा वही आवृत्ति होगा। क्योंकि आप लोग जानते हैं प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण होता है आई बराबर I naught sine omega T, या इसको अगर फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करें तो आई बराबर आई नोट साइन ओमेगा को टू पाई बाई टी या टू पाई एफ लिख सकते हैं, टू पाई एफ टी। तो इसलिए टू पाई एफ टी जो होता है उसमें अगर एक सौ पाई टी से, यानी two pi F T equal to क्या हो गया, एक सौ pi T, two pi F T equal to एक सौ पाई टी, तो एफ इक्वल टू क्या हो गया, एक सौ पाई टी में टू पाई टी से भागा दो, पचास हर्ज, पचास हर्ज। इसमें चारों ऑप्शन गलती दिया है, पचास इसका सही जवाब हो, पचास पाई नहीं पचास हर्ज होगा, ठीक है। जर्मेनियम का बेड अंतराल जो होता है वह होता है one point one electron volt. यदि किसी धातु का कार्य फलन 2.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है तो डेली तरंग दैर्ध्य क्या होगा? देखिए कार्य फलन मतलब वर्क फंक्शन है, और कार्य फलन दिया है 2.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। देखिए कार्य फलन वह न्यूनतम ऊर्जा होता है जो किसी धातु के सतह से इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित करने के लिए आवश्यक होता है, और कार्य फलन का मान जो होता है यानी फाई नोट से डिनोट करते हैं इसको, एच न्यू नोट होता है। क्या होता है? एच न्यू नोट। एच हुआ प्लांक कांस्टेंट और न्यू नोट जो हो गया वो हो गया आवृत्ति। इसको न्यू बराबर होता है C by lambda, C by lambda naught, जिसको हम लोग डेली तरंग दैर्ध्य कहते हैं। सी हुआ प्रकाश की चाल, एच हुआ प्लांक कांस्टेंट और लेमडा नोट हो गया डेली तरंग दैर्ध्य। हमको निकालना है क्या, डेली तरंग दैर्ध्य कितना होगा, तो डेली तरंग दैर्ध्य मतलब लेमडा नोट बराबर क्या हो जाएगा, एच सी बटा फाई नोट। एच हो गया प्लांक कांस्टेंट जिसका मान होता है सिक्स पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर माइनस चौंतीस, सी हो गया प्रकाश की चाल यानी तीन गुना दस के पावर आठ बटे फाई नोट जो हो गया वो आपको हो गया कार्य फलन two point eight electron volt. Two point eight electron volt, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है वन पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर माइनस उन्नीस जूल। इससे आप डिवाइड कर दीजिए, जो रिजल्ट आएगा वही उसका आंसर होगा। तो सॉल्व करके देख लीजिएगा और इसका जो है सही जवाब जो आएगा चौवालीस पॉइंट सॉरी चार हज़ार चार सौ तैंतीस एंगस्ट्रम आएगा करीब करीब, भागा देके देख लीजिएगा, ठीक है। ट्रांसफार्मर के क्रोड को परतदार किस लिए रखा जाता है? ऊर्जा क्षय कम करने के लिए, क्योंकि अगर परतदार नहीं होगा तो भंवर धारा ज़्यादा उत्पन्न होगा, जिस कारण से ऊर्जा का क्षय होगा। लेजर क्रिया के लिए आवश्यक क्या है? तो उच्च ताप। लेजर क्रिया में क्या होता है? उच्च ताप उत्पन्न होता है, ठीक है। किसी अर्धचालक का तापमान गुणांक का मान होता है ऋणात्मक। क्या होता है? ऋणात्मक होता है।
नेक्स्ट देखते हैं, एक रेडियो एक्टिव तत्व की अर्धायु 1600 वर्ष है, इसकी माध्य आयु कैसे निकालेंगे? देखिए रेडियो एक्टिव तत्व की अर्ध आयु आप लोगों को पता है टी बराबर यानी अर्ध आयु फॉर्मूला आता है zero point six nine three one गुना माध्य आयु। माध्य आयु, अरे यहाँ पर होता है one by lambda, one by lambda को ही माध्य आयु कहते हैं। ये हुआ औसत आयु, अर्ध आयु, ये हुआ औसत आयु यानी माध्य आयु। अगर हमको माध्य आयु निकालना है बच्चों तो माध्य आयु बराबर क्या हो जाएगा, अर्ध आयु में zero point six nine three one से भागा देना। तो अर्ध आयु आपको कितना है, तो अर्ध आयु है सोलह सौ वर्ष, तो सोलह सौ वर्ष बटे में zero point six nine three one, इससे भागा दे दीजिए, जो रिजल्ट आएगा वही उसका माध्य आयु होगा। तो भागा देने पर आपको जो है करीब करीब आएगा तेईस सौ नौ वर्ष, ठीक है। तो ये मॉडल सेट एक जो इंटरनेट पर आपको जारी किया गया था उसका सबका हम आंसर बता दिए हैं, ठीक है। मॉडल सेट दो में आते हैं।